हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और अपनी प्रिपरेशन को बड़े बेहतरीन ढंग से कर रहे होंगे। और आप जानते हैं दोस्तों, नोटिफिकेशन आने में कुछ ही समय बाकी बचा हुआ है और कुछ ही दिन में आपको ro ARO का नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा और आपको अपनी तैयारी को बेहतरीन ढंग से करना है। प्रैक्टिस सेट जितने हो सकते हैं उतने आप सोल्व करिए और प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन है ये भी आप देखते रहिए। ठीक है, UPPCS जितने भी क्वेश्चन पूछता है, है ना, हम आपके साथ हैं, हम आपकी प्रैक्टिस करा रहे हैं और किस किस तरह से किस टॉपिक से कितने प्रश्न बनते हैं ये हम आपको आ, साथ के साथ बताते चल रहे हैं। और आज हमारा जो टॉपिक है, आज हमारा टॉपिक है सिंधु घाटी सभ्यता। और ये गारंटी है दोस्तों कि इससे बाहर क्वेश्चन आपका बिल्कुल भी जाने वाला नहीं है। ठीक है, और UPPCS ने अब तक कितने क्वेश्चन पूछे हैं और लैंग्वेज क्या क्या क्वेश्चन एक होता है लेकिन लैंग्वेज बदल बदल के जो है UPPCS क्वेश्चन पूछता है, ये चीज़ आपको पता है। तो चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए देख लेते हैं हमारा आज का पहला क्वेश्चन। तो हमारा पहला क्वेश्चन आज का हो जाएगा दोस्तों, आपको सभी क्वेश्चन को देखना है और बड़े अच्छे क्वेश्चन हैं और बड़े सेलेक्टेड क्वेश्चन हैं दोस्तों। आपको देखना है आज का पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन क्या कहता है? मानव समाज विलक्षण है क्योंकि यह मुख्यतः आश्रित होता है। तो किस पर आश्रित होता है ये? जो मानव समाज है ये विलक्षण है और ये मुख्यतः आश्रित होता है। तो किस पर आश्रित होता है? तो ये जो है दोस्तों आपका अर्थव्यवस्था पर आश्रित होता है। क्वेश्चन ज़्यादा है तो क्वेश्चन की थोड़ी स्पीड हमें बढ़ाकर रखनी पड़ेगी। तो क्वेश्चन नंबर पहले का आपका जो है बी जो है ये आपका करेक्ट हो जाएगा। और कहाँ पूछा गया है ये क्वेश्चन आपसे पूछा भी गया है दोस्तों, ये कहाँ पूछा गया है ये भी आपको देख लेना है। 2004 में ये पूछा गया है और सभी क्वेश्चन दो, दोस्तों इसी तरह के हैं। दूसरा क्वेश्चन है, हड़प्पा निम्नलिखित में से किस सभ्यता से संबंध है? हड़प्पा का जो है किस सभ्यता से संबंधित है? सुमेरियन सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक सभ्यता या आपकी मेसोपोटामिया सभ्यता। और एमपीपीसीएस का क्वेश्चन है और क्वेश्चन नंबर दो का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका सिंधु घाटी सभ्यता। हड़प्पा निम्नलिखित में से जो है सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर तीन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, सिंधु सभ्यता संबंधित है। सिंधु सभ्यता किससे संबंधित है? आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर तीन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो तीन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका आदि ऐतिहासिक युग। ये आपका इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिंधु सभ्यता जो है आदि ऐतिहासिक युग से संबंधित है। और दोस्तों इसी तरह के क्वेश्चन, सेम पैटर्न के क्वेश्चन जो हैं आपसे इस बार भी पूछे जाएंगे और ये क्वेश्चन सारे जो हैं पिछली परीक्षाओं में पूछे हुए हैं। ठीक है, इससे बाहर क्वेश्चन बिल्कुल नहीं जाएगा। क्वेश्चन कहाँ से लाना है, किस तरह से एग्जामिनर क्वेश्चन बनाएगा, ये आपको इसमें सब पता चल जाएगा। और क्वेश्चन नंबर चार देख लेते हैं।
सिंधु घाटी सभ्यता गैर आर्य थी क्योंकि वह नगरीय सभ्यता थी, उसकी अपनी लिपि थी और उसकी खेतीहर अर्थव्यवस्था थी, उसका विस्तार नर्मदा घाटी तक था। तो गैर आर्य की बात करते हैं तो गैर आर्य थी दोस्तों, किस किस वजह से गैर आर्य थी? तो ये जो है दोस्तों सब जानते हैं, वह न, एक नगरीय सभ्यता, जो सिंधु घाटी सभ्यता थी वह एक नगरीय सभ्यता थी। आंसर हो जाएगा आपका ए। और ये आपका पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर पाँच देख लेते हैं। और क्वेश्चन नंबर पाँच है हमारा, सिंधु सभ्यता, जो सिंधु घाटी सभ्यता को आर्यों से पूर्व की रखे जाने का महत्वपूर्ण कारक क्या है? उनकी लिपि है, नगर नियोजन है, तांबा है या आपका मृत भांड है। तो किस वजह से जो है सिंधु घाटी सभ्यता को आर्यों से पूर्व रखा जाता है? तो ये हो जाएगा जो मृत भांड होते हैं दोस्तों, इनकी वजह से इनको जो है आर्यों से पूर्व रखा जाना महत्वपूर्ण है। और पाँच का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका डी। क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो सिंधु घाटी संस्कृति वैदिक सभ्यता से भिन्न थी, क्योंकि क्यों भिन्न थी? इसके पास विकसित शहरी जीवन की सुविधाएं थी, इसके पास चित्र लेखीय लिपि थी, इसके पास लोहे और रक्सों इसके पास लोहे और रक्षा शस्त्रों के ज्ञान का अभाव था, और या उपयुक्त सभी। और ये पूछा गया क्वेश्चन है। हैं दोस्तों, जो सिंधु घाटी सभ्यता थी इसमें जो है शहरी जीवन की सुविधाएं थी, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके पास चित्र लेखे लिपि थी, ये भी आपका करेक्ट हो जाएगा। और सिंधु घाटी सभ्यता में जो है लोहे और रक्षा शस्त्रों के ज्ञान का अभाव था, तो लोहा का जो अभाव था वो बिल्कुल सिंधु घाटी सभ्यता में था, क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग जो हैं लोहे से परिचित नहीं थे। ठीक है, ये आपका जो है उपयुक्त सभी जो है करेक्ट हो जाएगा। तो सिक्स का आपका डी जो है करेक्ट हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर सात देख लेते हैं। हड़प्पा संस्कृति की जानकारी का प्रमुख स्रोत क्या है? शिलालेख हैं, पकी मिट्टी की मोहरों पर अंकित लेख हैं, पुरातात्विक खुदाई है या उपयुक्त सभी हो जाएगा। ये कहाँ पूछा गया ये आप देख सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सात का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, तो ये हो जाएगा जो पुरातात्विक खुदाई है दोस्तों, इसके आधार पर जो है हड़प्पा सभ्यता की जानकारी हमें मिलती है। और क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी की सभ्यता पर प्रकाश डालता है? तो कौन सा जो है सिंधु घाटी की सभ्यता पर प्रकाश डालता है? शिलालेख हैं, पुरातात्विक जो संबंधी खुदाई है वो डालती है, बर्तनों की मोहरों पर लिखावट है या धार्मिक ग्रंथ है। तो क्वेश्चन नंबर आठ का करेक्ट आंसर जो है आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर आठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, जो पुरातात्विक जो खुदाई है, जो पुरातत्व संबंधी खुदाई है, उससे जो है सिंधु घाटी सभ्यता पर प्रकाश डाला जाता है। और ये आपके जो हैं इनकरेक्ट हो जाएंगे। और ये पूछा गया दोस्तों UPPCS की परीक्षा में। क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं।
नाइन हो जाएगा आपका, sindhu ghati के निवासियों की सभ्यता को जानने का मूल स्रोत क्या है और वहाँ पाई गई हैं, तो क्या पाई गई हैं और जानने का मूल स्रोत क्या है? मोहरे हैं, बर्तन, जेवर, हथियार और औजार हैं, मंदिर है या वहाँ की लिपि है। ठीक है दोस्तों, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है और नाइन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो सिंधु घाटी सभ्यता है वो जो है उनको जानने का जो स्रोत है वो आपकी मोहरे हो जाएंगे और मोहरे जो हैं वहाँ पर पाई गई हैं। ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे कूट को सही उत्तर आपको बताना है। तो क्या क्या दिया हुआ है इसमें, तो सही उत्तर का जो है इधर हड़प्पा दिया हुआ है, सूची एक, सूची दो। तो हड़प्पा की बात करते हैं, हड़प्पा की खुदाई से संबंधित कौन है, जो हड़प्पा है उसकी खोज जो है किसके द्वारा की गई थी ये आपको बताना है, और हस्तिनापुर की, तक्षशिला की और कौशाम्बी की, तो इनसे संबंधित कौन कौन है ये आपको जो है बताने हैं। तो हड़प्पा की बात करते हैं, तो हड़प्पा की खोज जो है ये आपका की गई थी दयाराम साहनी के द्वारा। तो ए का आपका तीन करेक्ट हो जाएगा। तो ए का तीन आपका सी में आ रहा है, बाकी किसी में जो है ए का तीन नहीं आ रहा है। इस तरह से आप एलिमिनेट कर सकते हैं। और ये जो क्वेश्चन है दोस्तों आर ओ आर ओ की परीक्षा में पूछा गया क्वेश्चन है। ठीक है, और बाकी देख लेते हैं, हस्तिनापुर की बात कर लेते हैं। तो हस्तिनापुर की खोज जो है ये की थी आपका बीबी लाल ने, तो बी का आपका हो जाएगा चार। और तक्षशिला देख लेते हैं, तक्षशिला की खोज किसने की थी? तक्षशिला की खोज जो है ये की थी आपकी जॉन मार्शल ने, तो सी का आपका दो हो जाएगा और डी का एक हो जाएगा आपका। जो कौशाम्बी है इसकी खोज आपकी, कौशाम्बी की खोज जो है ये आपकी एन जी मजूमदार ने की थी। ठीक है, इनके सामने इनके ईयर भी लिखे हुए हैं दोस्तों, ये भी आपको एक बार देख लेने हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सी। और UP RO ARO की परीक्षा में पूछा गया क्वेश्चन है। इसी तरह के क्वेश्चन जो है इस बार भी आपको देखने को मिलेंगे। और क्वेश्चन नंबर बारह देख लेते हैं। भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य मिलते हैं हड़प्पा संस्कृति से, पश्चिम भारत की ताम्रपाषाण संस्कृति से, वैदिक संहिताओं से या चांदी के आहत सिक्कों से। और ये क्वेश्चन जो है पूछा गया क्वेश्चन है। और बारह का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका जो हड़प्पा संस्कृति है, तो भारत में चांदी की उपलब्धता जो है ये हड़प्पा संस्कृति में इसके साक्ष्य मिलते हैं। तो बारह का आपका एक आंसर करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह देख लेते हैं। हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग हुआ था? जो हड़प्पा की बात करते हैं दोस्तों, तो हड़प्पा में बर्तनों पर किस रंग का उपयोग हुआ था? लाल रंग का, नीला या हरा, पांडु या नीले कलर का। तो तेरह का जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो हड़प्पा में मिट्टी के बर्तन है उन पर जो है लाल कलर का जो है उपयोग हुआ है। और हड़प्पा सभ्यता में लाल कलर के जो हैं चित्रकारी भी जो होती थी वो भी ज़्यादा लाल कलर से ही पाई गई है। और क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं आपका फोर्टीन।
मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? पूर्व आर्य काल से, उत्तर वैदिक काल से, मौर्य काल से या कुषाण काल से? क्वेश्चन पूछा गया है, आप देख सकते हैं। और 14 का आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा तो ये हो जाएगा आपका जो मूर्ति पूजा का आरंभ है वो आपका पूर्व आर्य काल से माना जाता है। ठीक है, मूर्ति पूजा का जो प्रारंभ है पूर्व आर्य काल से माना जाता है और सैंधव सभ्यता में मूर्ति पूजा जो है प्रचलित थी। ठीक है, और इसके जो उदाहरण हैं वो आप उदाहरण देख सकते हैं। इसमें जो है आपको मातृदेवी की और पशुपति की जो है मूर्ति देखने को मिलती है। और क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं पंद्रह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है आपका, निम्नलिखित पशुओं में किस एक का हड़प्पा संस्कृति में पाई गई मुहरों पर टेराकोटा कलाकृति के निरूपण नहीं हुआ है? तो किसका निरूपण जो है टेराकोटा में नहीं हुआ है? आपको बताना है दोस्तों किसका निरूपण जो है मोहरों और टेराकोटा पर नहीं हुआ है। तो गाय का नहीं हुआ है, हाथी का, गैंडे का या आपका बाघ का। तो हाथी ये आप देख सकते हैं, हाथी का तो हुआ है, और ये आपका कुबड़ वाला बैल भी है, और ये आपका गेंडा भी आपको देखने को मिल जाएगा, और ये आपका बैल भी देखने को मिल जाएगा। लेकिन गाय का जो है साक्ष्य कहीं आपको देखने को नहीं मिलेगा। जो सिंधु घाटी सभ्यता है या जो हड़प्पा संस्कृति है उसमें आपको गाय का साक्ष्य कहीं नहीं मिलेगा आपको। और गाय को जो महत्व दिया गया है वो आपका वैदिक संस्कृति में दिया गया है। तो इतनी बात आपको याद रख लेनी है। और ये क्वेश्चन जो है पूछा गया क्वेश्चन है। और क्वेश्चन नंबर सोलह देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा स्थल नहीं है? हड़प्पा स्थल कौन सा नहीं है? चंदहुजड़ो हो जाएगा, कोटदीजी, सोहगौरा या आपका देसलपुर। तो इसमें से आपको बताना है कौन सा एक हड़प्पा स्थल नहीं है। तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सोलह का सी। जो सोहगौरा है, ये सोहगौरा जो है आपका हड़प्पा का स्थल नहीं है। और सोहगौरा आप कहाँ है आपका? तो सोहगौरा आपका यूपी में पड़ता है और यूपी के गोरखपुर में। ये आपको जो सोहगौरा है ये आपका गोरखपुर में मिलता है। और ये जो है सोहगौरा जो है ये आपका एक मौर्यकालीन जो है मौर्यकालीन स्थल है। ठीक है दोस्तों, इतनी बात आपको याद रखनी है। बाकी सब जो है हड़प्पा सभ्यता से संबंधित है, चंद्रजोड़ हो जाएगा, कोटदीजी और देसलपुर। और क्वेश्चन नंबर सत्रह देख लेते हैं। और प्राचीन स्थल हैं, प्राचीन स्थलों की सूची है और पुरातात्विक खोज। तो आपको एक तरफ दिखाया गया है प्राचीन स्थल और एक तरफ दिखाया हुआ है इनकी खोज। ठीक है, तो कहाँ कहाँ से हुई है ये आपको देख लेना है। सूची एक को आपको सूची दो से मिलाना है।
चलिए देखते हैं लोथल से क्या पाया गया है पुरातात्विक उसमें, कालीबंगा और धोलावीरा, बनावली। तो सभी से आपको बताना है क्या क्या यहाँ से पुरातात्विक खोज जो हुई है उसमें इनको क्या मिला है। तो सबसे पहले लोथल की बात करते हैं तो लोथल से आपका मिला है गोदीवाड़ा। गोदीवाड़ा यानी कि वहाँ पर जो है एक बंदरगाह मिला है जहाँ पर जो है जहाज़ों का आना जाना रहता था। तो एक आपका दो हो जाएगा, तो एक आपका दो जो है इसमें नहीं है और आपका और इसमें भी नहीं है। कालीबंगा की बात करते हैं तो कालीबंगा से क्या मिला है दोस्तों? कालीबंगा से मिला है आपका जुते हुए खेत के प्रमाण जो है वो कालीबंगा से मिलते हैं। धोलावीरा की बात करते हैं तो धोलावीरा की से क्या मिला है? धोलावीरा से आपको मिला है जो हड़प्पा लिपि के बड़े आकार के दस चिन्हों वाला एक शिलालेख मिला है, वो धोलावीरा से मिला है। और बनावली से आपकी जो है पक्की ईंटों के जो पक्की ईंट पक्की मिट्टी की बनी हुई हल्की प्रतिकृति ये आपकी मिली है। तो ए का दो और दो का एक, ये आपका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाएगा आपका बी। ठीक है दोस्तों, ये चीज़ आपको याद रखनी है। लोथल से गोदीवाड़ा के साक्ष्य मिले हैं, कालीबंगा से जुते हुए खेत के, धोलावीरा से हड़प्पा लिपि के बड़े आकार के दस चिन्हों वाला एक शिलालेख। ये आपसे अलग से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो हड़प्पा सब हड़प्पा लिपि का बड़े आकार के दस चिन्हों वाला एक शिलालेख कहाँ से प्राप्त हुआ है। इस तरह से भी जो है आपसे क्वेश्चन बन सकता है। और गोदीवाड़ा कहाँ से प्राप्त हुआ है, कहाँ पर मिला है, तो ये लोथल से मिला है। और जुते हुए खेत के प्रमाण कहाँ से मिले हैं, ये आपके कालीबंगा से मिले हैं। और बनावली से आपके पक्की मिट्टी के बने हुए हल्की प्रतिकृति कहाँ से मिली, ये आपकी बनावली से मिली है। तो वनडे एग्जाम में इस तरह से भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। तो इसका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। और क्वेश्चन नंबर अट्ठारह देख लेते हैं। एक जुते हुए खेत की खोज किसने, एक जुते हुए खेत की खोज की गई थी मोहनजोदड़ो में, कालीबंगा में, हड़प्पा में या आपकी लोथल में। मैं भी आपको ऊपर वाले क्वेश्चन में बता रहा था और वही क्वेश्चन जो है सेम आ गया है। तो जुते हुए खेत के जो प्रमाण मिलते हैं दोस्तों वो कहाँ मिले हैं, तो ये मिलते हैं आपके कालीबंगा में। और UPPCS मेंस में ये जो है क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक है, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है और इससे बाहर क्वेश्चन कभी नहीं जाता है दोस्तों, आपको ये भी चीज़ ध्यान रखना है। और जुते हुए खेत के जो प्रमाण हैं ये आपके कालीबंगा से मिल जाते हैं। और कालीबंगा कहाँ मिलता है दोस्तों, तो कालीबंगा पड़ता है आपका राजस्थान में। चलिए दोस्तों देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर उन्नीस हो जाएगा। निम्न में से किस हड़प्पन नगर में जुते हुए खेतों के निशान मिले हैं? कालीबंगा से, धोलावीरा से, मोहनजोदड़ो से या लोथल से, और उपरोक्त में से कोई नहीं। ये बीपीएससी का क्वेश्चन है और बीपीएससी में आपको पांचवा क्वेश्चन जो है ये कंफ्यूज करने के लिए दिया हुआ होता है। और आपको बताना है हड़प्पन नगर में जुते हुए खेतों के निशान कहाँ से मिले हैं। तो अभी मैंने ऊपर दो क्वेश्चन इसी के कराए हैं कि वो लैंग्वेज चेंज हो सकती है और क्वेश्चन आपका सेम रहेगा। आपको एक बार पढ़ना है और एक बार पढ़ते ही आपको पता चल जाएगा। क्वेश्चन की लैंग्वेज कुछ भी हो, आपको केवल आंसर बताना है कि जुते हुए खेत के जो प्रमाण है ये आपके कालीबंगा से मिले हैं। और कालीबंगा कहाँ स्थित है, तो कालीबंगा स्थित है आपका राजस्थान में।
इतनी बात भी आपको याद रख लेनी है। तो 19 का जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा ए। और क्वेश्चन नंबर 20 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 क्या कहता है? तो क्वेश्चन नंबर 20 है आपका, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और सही उत्तर का आपको चयन करना है। तो हड़प्पा की बात करते हैं दोस्तों, तो हड़प्पा से किसके साक्ष्य मिले हैं? तो हड़प्पा से मिले हैं आपके समाधान के साक्ष्य। जो हड़प्पा है दोस्तों वहाँ से आपके समाधान के साक्ष्य मिले हैं। लोथल से आपको, मैंने अभी पिछले क्वेश्चन में बताया है, लोथल से आपको गोदीवाड़ा के साक्ष्य मिले हैं। गोदीवाड़ा यानी कि बंदरगाह, गोदीवाड़ा को दोस्तों बंदरगाह कहा जाता है। और कालीबंगा से ये आपके जुते हुए खेत के प्रमाण मिले हैं और मोहनजोदड़ो से जो है नर्तकी की मूर्ति मिली है। इतनी बात आपको याद रख लेनी है। और ए का वन, तो ए का वन आपका इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, दो बच जाते हैं। बी का दो, तो और सी का चार, ये आपका डी जो है करेक्ट हो जाएगा। और UPPCS में ये क्वेश्चन जो है पूछा गया है। ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। क्वेश्चन नंबर 20 का डी जो है करेक्ट हो जाएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और Telegram चैनल से जुड़ने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वीडियो को आप जो है अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर 21 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 है आपका, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और दिए हुए कोड का प्रयोग करके सही उत्तर का आपको चयन करना है। ठीक है, तो ये चीज़ आपको देखनी है। हड़प्पा की बात करते हैं दोस्तों, तो हड़प्पा कहाँ है? तो हड़प्पा ये आपका हो जाएगा रावी नदी के किनारे। हस्तिनापुर की बात करते हैं तो हस्तिनापुर आपको गंगा नदी के किनारे मिल जाएगा और नागार्जुन जो है ये आपका कृष्णा नदी के किनारे मिल जाएगा और पैठन जो है आपका ये मिल जाएगा आपको गोदावरी नदी के किनारे। तो ए का आपका दो हो जाएगा, ए का दो आपका केवल एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है, ए का दो और बी का तीन और सी का चार और डी का जो है एक हो जाएगा। तो आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जो हड़प्पा है वो रावी नदी के किनारे है, हस्तिनापुर गंगा नदी के किनारे है, नागार्जुन कोंडा जो है ये कृष्णा नदी के किनारे और पैठन जो है गोदावरी नदी के किनारे हो जाएगा। इससे क्वेश्चन जो है इसी से आपका बनने वाला है। चलिए दोस्तों देख लेते हैं हमारा आज का क्वेश्चन नंबर 22। ये भी उसी तरह से है दोस्तों, आपको जो है कूट दिया गया है और सही उत्तर का आपको चयन करना है। तो क्या है दोस्तों देख लेते हैं। सभी क्वेश्चन जो है अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं और आप देख सकते हैं एक भी क्वेश्चन को आपको स्किप नहीं करना है। और ये सेम ऊपर वाले क्वेश्चन के जैसा ही है। और आप देख सकते हैं हड़प्पा जो है ये आपका रावी नदी के किनारे हो जाएगा, कालीबंगा ये आपका घग्गर नदी के किनारे हो जाएगा, कालीबंगा घग्गर नदी के, कालीबंगा घग्गर नदी के किनारे हो जाएगा, लोथल आपका भोगवा नदी के किनारे हो जाएगा और रोपड़ जो है आपका ये हो जाएगा आपका सतलज नदी के किनारे। आंसर हो जाएगा आपका ए का तीन, तो ए का तीन आपका जो है इनमें मिल रहा है दोनों में। और हम चेक कर लेते हैं इसको, कालीबंगा बी का दो हो जाएगा, तो बी का दो आपका ये आपका ए जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इतनी बात आपको याद रखनी है। हड़प्पा रावी नदी के किनारे, कालीबंगा घग्गर नदी के किनारे, लोथल भोगवा नदी के किनारे है। आपसे अलग से भी क्वेश्चन बनता है कि लोथल जो है ये आपका किस नदी के किनारे है, तो आपको बता देना है लोथल जो है ये आपका भोगवा नदी के किनारे है। इस तरह से भी जो है क्वेश्चन आपसे बन सकता है। ठीक है दोस्तों, तो इसको आपको जो है अच्छी तरह से याद रख लेना है। और ये दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन है। चलिए दोस्तों देख लेते हैं हमारा आज का क्वेश्चन नंबर 23। हड़प्पा किस नदी के किनारे अवस्थित है? तो हड़प्पा जो है किस नदी के किनारे अवस्थित है? हड़प्पा जो है ये आपका रावी नदी के किनारे अवस्थित है। और ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया झारखंड में। क्वेश्चन नंबर 24 देख लेते हैं दोस्तों, 24 क्वेश्चन जो है क्या कहता है। सैंधव सभ्यता का महान स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुआ है? ये आप देख सकते हैं दोस्तों, महान स्नानागार है और ये कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो ये प्राप्त हुआ है आपका मोहनजोदड़ो से। 24 का जो है ए जो है ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इसकी जो लंबाई चौड़ाई है दोस्तों, ये आपका जो है उत्तर से दक्षिण की बात करेंगे, अगर उत्तर से दक्षिण की बात करते हैं तो आपका हो जाएगा, ये हो जाएगी आपकी 55 मीटर। और अगर पूर्व से पश्चिम की बात करेंगे, अगर पूर्व से पश्चिम की बात करेंगे तो ये हो जाएगा आपका 33 मीटर। ठीक है दोस्तों, इतनी बात आपको याद रख लेनी है। लंबाई चौड़ाई से अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप इस तरह से जो है क्वेश्चन लगा सकते हैं। चलिए दोस्तों देख लेते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर 25। और 25 क्वेश्चन है हमारा, विशाल विशाल स्नानागार, जो विशाल स्नानागार है किस पुरातत्व स्थल से पाया गया है? आपसे सेम क्वेश्चन है, केवल लैंग्वेज बदल दी है। और इसी तरह से जो है क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। क्वेश्चन एक ही होता है, आपको लैंग्वेज बदल बदल के जो है क्वेश्चन दे दिए जाते हैं और बच्चे जो हैं वहीं कंफ्यूज हो जाते हैं। तो 25 का आपका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा आपका मोहनजोदड़ो। विशाल विशाल स्नानागार जो है, जो विशाल स्नानागार है ये आपका मोहनजोदड़ो से मिला है।
क्वेश्चन नंबर 26 देख लेते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के किस पुरास्थल से नाव के चित्र या मॉडल प्राप्त हुए हैं? तो आपको बताना दोस्तों, नाव के चित्र जो हैं या मॉडल जो है कहाँ से प्राप्त हुए हैं? हड़प्पा एवं कोटदीजी से, कालीबंगा रोपड़ से, धोलावीरा एवं भक्तराव से और मोहनजोदड़ो लोथल से। तो आपको बताना 26 का आंसर करेक्ट क्या हो जाएगा। तो 26 का जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका मोहनजोदड़ो एवं लोथल से। जो नाव के चित्र या मॉडल प्राप्त हुए हैं ये आपके मोहनजोदड़ो और लोथल से प्राप्त हुए हैं। ठीक है दोस्तों, और क्वेश्चन कहाँ पूछा गया ये आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, सिंधु सभ्यता के बारे में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? असत्य कथन आपको बताना है और ये क्वेश्चन नंबर जो है 27 हो जाएगा। तो असत्य कथन की आपको पहचान करनी है। नगरों में नालियों की सुदृढ़ व्यवस्था थी, बिल्कुल दोस्तों ये आपका करेक्ट हो जाएगा। जो सिंधु घाटी सभ्यता थी उसमें जो है नालियों की बड़ी अच्छी व्यवस्था कर रखी थी। व्यापार और वाणिज्य की उन्नत दशा थी, ये भी आपका करेक्ट हो जाएगा। व्यापार और वाणिज्य लोग जो है वहाँ करते थे। मातृदेवी की उपासना की जाती थी, ये भी आपका करेक्ट हो जाएगा। मातृदेवी की उपासना का कैसे पता चलता है? तो मातृदेवी की वहाँ से जो है मूर्ति मिली है। और लोग लोहे से परिचित थे, तो लोग लो, दोस्तों लोहे से परिचित नहीं थे। ठीक है दोस्तों, तो ये जो है 27 का डी जो है आपका इनकरेक्ट हो जाएगा। सिंधु सभ्यता के जो लोग थे वो आपके लोहे से परिचित नहीं थे, वो जो है अन्य धातुओं का प्रयोग करते थे और जिसमें चांदी का भी प्रयोग करते थे, सोने का भी प्रयोग करते थे और आपका जो है तांबे का भी प्रयोग करते थे। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर 28। और क्वेश्चन नंबर 28 है हमारा, सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है। सिंधु घाटी सभ्यता जो है किस लिए जानी जाती है? अपने नगर नियोजन के लिए, तो ये बिल्कुल ठीक है। नगर नियोजन की बड़ी अच्छी व्यवस्था जो है आपको सिंधु घाटी सभ्यता में देखने को मिलती है। ठीक है, तो ये चीज़ तो आपकी करेक्ट हो जाएगी। मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के लिए ये भी आपका करेक्ट हो जाएगा। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो सिंधु घाटी सभ्यता के दो प्रमुख नगर थे, तो इसलिए भी जो है हड़प्पा सभ्यता जानी जाती है। और अपने कृषि संबंधी कार्य के लिए तो ये भी आपका करेक्ट हो जाएगा। जो हड़प्पा सभ्यता में जो कृषि कार्य होते थे उनके लिए भी जो है ये जानी जाती है। और अपने उद्योगों के लिए, और ये भी आपको पता है दोस्तों, सिंधु सिंधु सभ्यता के जो लोग थे वो जो है व्यापार करते थे और वहाँ जो है व्यापार के साक्ष्य भी मिले हैं। जो आपका लोथल में गोदीवाड़ा मिला है दोस्तों, वहाँ से जो है व्यापार के साक्ष्य मिलते हैं। तो आपके जो हैं चारों जो हैं ये आपके करेक्ट हो जाएंगे। तो आपका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा उपरोक्त सभी। उपरोक्त सभी जो हैं ये आपके सही हो जाएंगे। ठीक है, आपसे पूछा गया था सही उत्तर कौन सा है, तो आपका जो है 28 का डी जो है करेक्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, और इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इनसे बाहर क्वेश्चन कभी नहीं जाता है। और इतना हो सकता है ऑप्शन को आपको इंडिविजुअल करके दे दे। ठीक है, अपने नगर नियोजन के लिए कौन अपने नगर नियोजन के लिए जो है कौन जाना जाता है? तो सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है। मोहनजोदड़ो हड़प्पा के लिए कौन संबंधित है? तो सिंधु घाटी सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित है। अपने कृषि संबंधी कार्य के लिए कौन जाना जाता है? तो सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है। और उद्योगों के लिए कौन जाना जाता है? तो ये भी आपका सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है। इस तरह से जो है इंडिविजुअल क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाते हैं और क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी नाइन हो जाएगा। निम्नांकित में से सुमेल नहीं है, आपको बताना है, आपको बताना है सुमेलित आपका कौन सा नहीं है। आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश में, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आलमगीरपुर जो है उत्तर प्रदेश में हो जाएगा। लोथल आपका गुजरात में हो जाएगा, ये भी आपका करेक्ट हो जाएगा। कालीबंगा हरियाणा में, ये दोस्तों गलत हो जाएगा। जो कालीबंगा है ये आपका हो जाएगा राजस्थान में। जो कालीबंगा है दोस्तों ये आपका राजस्थान में है और रोपड़ जो है ये आपका पंजाब से संबंधित है। ठीक है, तो उनतीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी। और ये क्वेश्चन जो है कहाँ पर पूछा गया ये आप देख सकते हैं। ठीक है, इसी तरह के क्वेश्चन जो है आपको इस बार भी देखने को मिलेंगे। तो आपका सुमेल नहीं है ये आपको बता दिया गया है। कालीबंगा जो है राजस्थान में स्थित है और कालीबंगा से जो है जुते हुए खेत के जो है, कालीबंगा से जो है जुते हुए खेत के जो है प्रमाण मिलते हैं। जुते हुए खेत के प्रमाण जो है ये आपके कालीबंगा से मिलते हैं। और क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तीस है हमारा, निम्न में से सिंधु सभ्यता से संबंधित कौन से केंद्र उत्तर प्रदेश में स्थित हैं? तो उत्तर प्रदेश में सिंधु सभ्यता से जो संबंधित हैं वो कौन से क्षेत्र हैं और दिए गए कूटों के सही उत्तर का चयन जो है करना है। दिए गए जो कूट है उनकी सहायता से आपको सही उत्तर का चयन करना है। तो आपको बताना है उत्तर प्रदेश में स्थित कौन कौन से हैं। तो उत्तर प्रदेश में जो कालीबंगा है दोस्तों, जो कालीबंगा है ये आपका हो जाएगा राजस्थान में, कालीबंगा राजस्थान में। लोथल आपका गुजरात में है, ये भी आपको याद रखना है। और आलमगीरपुर आपका ये आपका मेरठ में है। और हुलास जो है ये आपका यूपी के सहारनपुर में हो जाएगा। जो आपका यूपी का सहारनपुर है इसमें आपका जो है हुलास हो जाएगा। तो आपका जो मेरठ है, आलमगीरपुर और हुलास, ये दो जो हैं ये आपके यूपी से संबंधित हो जाएंगे। तो उत्तर प्रदेश में कौन-कौन से केंद्र संबंधित हैं? तो ये आपका आलमगीरपुर और हुलास, ये आपके यूपी से संबंधित हो जाएंगे। तो तीन और चार आपका ये दिया हुआ है ऑप्शन डी में, ऑप्शन डी में दिया हुआ है दोस्तों तीन और चार। तो तीस का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका डी। ठीक है दोस्तों, इतनी बात आपको याद रख लेनी है। चलिए दोस्तों देख लेते हैं हमारा आज का क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। तो थर्टी वन दो है क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा कालीन स्थल गुजरात में है? गुजरात में कौन सा है ये आपको बताना है और ये बीपीएससी का क्वेश्चन है, इसलिए इसमें पांच ऑप्शन दिए हुए हैं। ठीक है, तो लोथल की बात करते हैं। लोथल आपका ये आपका गुजरात में है, ये आपका करेक्ट हो जाएगा। लोथल आपका गुजरात में है। और कालीबंगा ये आपका राजस्थान में है।
राखीगढ़ी आपका, ये आपका हरियाणा में पड़ जाता है। ये चीज़ आपको नोट कर लेनी है और ये चीज़ आपको याद रखनी है सारी, ठीक है दोस्तों। और जो डाबर कोट की बात करते हैं दोस्तों, तो डाबर कोट जो है, और चलिए दोस्तों इसका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा इकतीस का, ये हो जाएगा एक। आपसे पूछा गया है हड़प्पा कालीन स्थल जो गुजरात में है, तो वो आपका लोथल हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। ये चीज़ आपको याद रख लेनी है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर बत्तीस आपका, हड़प्पा संस्कृति के स्थल एवं उनकी स्थिति संबंधी निम्नलिखित युग्मों में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है। आपको बताना है इनमें से कौन सुमेलित नहीं है। आपको एक तरफ आ, राज्य दिया हुआ है और एक तरफ आपको जो है हड़प्पा संस्कृति का जो स्थल है वो दिया हुआ है। आपको बताना कौन सा इनसे संबंधित नहीं है। तो आलमगीरपुर की बात करते हैं सबसे पहले, तो ये आपका उत्तर प्रदेश में, ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आपसे पूछा है जो सुमेलित नहीं है, ठीक है दोस्तों, आपको गलत वाला बताना है। बनावली आपका, ये आपका हरियाणा में पड़ जाता है। और दैमाबाद जो है, ये दैमाबाद आपका महाराष्ट्र में पड़ जाता है। और बात कर लेते हैं राखीगढ़ी की, तो राखीगढ़ी आपका राजस्थान में नहीं है दोस्तों, ये राखीगढ़ी जो है ये आपका हरियाणा में हो जाएगा। जो राखीगढ़ी आपका ये हो जाएगा आपका हरियाणा में, ठीक है दोस्तों, ये चीज़ आपको याद रखनी है। तो बत्तीस का जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। चलिए दोस्तों देख लेते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, और थर्टी थ्री है आपका। उसी तरह से दोस्तों सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और आपको सही उत्तर का जो है चयन करना है। तो इसमें भी जो है हड़प्पा स्थल दिए हुए हैं और इनकी स्थिति दी हुई है। तो मांडा की बात करते हैं, दैमाबाद, कालीबंगा, राखीगढ़ी, चारों का आपको बताना है। तो मांडा जो है, एक चीज़ देख लेते हैं दोस्तों पहले, जो हड़प्पा सभ्यता है दोस्तों उसका जो विस्तार मिलता है वो कुछ इस तरह से मिलता है। तो सबसे पहले जम्मू कश्मीर में आपका मांडा हो जाएगा, जो आपका जम्मू कश्मीर में यहाँ आपको मिलता है मांडा। और दैमाबाद ये आपको मिल जाता है महाराष्ट्र में, जो आपका दैमाबाद है ये आपका मिलता है महाराष्ट्र में। इसके बाद एक जो पश्चिम में जो स्थल पड़ता है ये पड़ता है सुत कांगे डोर, जो सुत कांगे डोर है और ये आजकल जो है पाकिस्तान में है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। और इधर की बात करते हैं, जो पूर्व साइड की बात करते हैं हड़प्पा सभ्यता में, सिंधु घाटी सभ्यता का जो पूर्वी क्षेत्र है ये हो जाएगा मेरठ का आलमगीरपुर, मेरठ में हो जाएगा आपका आलमगीरपुर, ठीक है दोस्तों, ये चीज़ आपको याद रखनी है। और मांडा के अब देख लेते हैं मांडा कहाँ है, तो मांडा जो है ये आपका जम्मू कश्मीर से संबंधित हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, ये चीज़ आपने समझ ली है, ठीक है। मांडा जम्मू कश्मीर से। दैमाबाद की बात करते हैं तो दैमा आपका कहाँ बताया था, दैमाबाद जो है महाराष्ट्र में स्थित है, ये आपका दैमाबाद हो जाएगा, ठीक है। इसकी एक ट्रिक भी है, और ट्रिक क्या है तो ये हो जाएगा आपका इस तरह से आप याद रख सकते हैं, मादा सुआ, मादा सुआ जो होता है ये आपको याद रखना है, मादा और सुआ। ठीक है, तो मैं से मांडा हो गया, दै से दामाबाद हो, दैमाबाद हो गया। और आपका कालीबंगा की बात करते हैं तो कालीबंगा आपका राजस्थान में हो जाएगा, जहाँ से जुते हुए खेत के प्रमाण मिलते हैं। ये चीज़ आपकी जुबान पर रट जानी चाहिए। और राखीगढ़ी की बात करते हो, राखीगढ़ी जो है ये आपका हरियाणा में मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, इतनी बात आपको समझ लेनी है। तो आपको करेक्ट आंसर लगाना है। और ये UPPCS प्री में जो है क्वेश्चन पूछा गया है और 2021 में ही दोस्तों ये जो है आपसे पूछा गया है। ठीक है, तो आपका ए का तीन, तो ए का तीन आपको केवल एक ही ऑप्शन में मिल रहा है। और बी का चार हो जाएगा, बिल्कुल बी का चार करेक्ट हो जाएगा, और सी का एक हो जाएगा और डी का आपका दो हो जाएगा। तो तैंतीस का आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका सी। ठीक है दोस्तों, इतनी बात आपकी समझ में आ जानी चाहिए। चलिए दोस्तों देख लेते हैं हमारा question number thirty four. Thirty four question क्या कहता है। उसी तरह से सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और सही उत्तर का आपको चयन करना है। ठीक है दोस्तों, थोड़ा सा इसको देख लेते हैं। और ये 2020 में जो है क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। ठीक है दोस्तों, तो बालू की बात करते हैं दोस्तों, तो बालू जो है सबसे पहले आपको मिली है, ये मिल जाती है आपकी। और जिस चीज़ के बारे में हमें पता है सबसे पहले हम उसको मिला लेते हैं। तो मांडा हमारा कहाँ है, तो मांडा हमारा हो जाएगा जम्मू कश्मीर में। ठीक है दोस्तों, इतनी बात हमें पता है। और बी का दो, तो बी का दो आपका केवल इसमें मिल रहा है और बी का दो इसमें मिल रहा है, तो इसलिए हमने जो है दो ऑप्शन तो हमारे इनकरेक्ट हो गए हैं। ठीक है, बाकी चीज़ें देख लेते हैं। तो हुलास जो है ये आपका उत्तर प्रदेश के सहारनपुर में, हमने पिछले क्वेश्चन में देखा था, जो हुलास है ये आपका उत्तर प्रदेश के सहारनपुर में मिलता है। और उत्तर प्रदेश के जो है मेरठ में आपका आलमगीरपुर मिलता है और सहारनपुर में जो है हुलास मिल जाता है। तो डी का एक, तो डी का एक आपका कौन से में हो जाएगा दोस्तों, तो डी का एक आपका इसमें है और डी का एक इसमें नहीं है, तो ये आपका इनकरेक्ट हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर जो है आपका इसमें जो है डी हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो एक आप लगा लेते हैं हम, एक आपका तीन करेक्ट हो जाएगा। तो बालू की बात करते हैं, ये आपकी हरियाणा से संबंधित है। और पादरी की बात करते हैं तो ये आपका गुजरात में संबंधित हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इस तरह से आपको क्वेश्चन लगाने, चार में से जोन सा आपको पता है सबसे पहले आप उसको लगा लीजिए और क्वेश्चन को एलिमिनेट करना शुरू कर दीजिए। ठीक है, क्वेश्चन बड़ा ईजी है और क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है, अगर दो भी आपको पता है तो भी आप इसको क्वेश्चन को आराम से कर ले जाएंगे। ठीक है दोस्तों, इतनी बात आपको याद रख लेनी है और प्रैक्टिस आपको अपनी बंद नहीं करनी है। प्रैक्टिस के बिना दोस्तों इसमें कुछ नहीं है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, हड़प्पा संस्कृति के निम्नलिखित स्थलों में कौन सिंध में अवस्थित है? तो सिंध में दोस्तों कौन अवस्थित है? हड़प्पा है, मोहनजोदड़ो है, चंद्रजोड़ो है या सुरकोटड़ा है? तो आपको बताना है, कूट में सही उत्तर जो है आपको निर्दिष्ट करना है। ठीक है, और ये क्वेश्चन कहाँ पूछा गया है ये आप देख सकते हैं। तो 35 का जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका एक तो जो मोहनजोदड़ो है ये भी आपका सिंध से सिंध से संबंधित है, और जो आपका चंद्रजोड़ो है दोस्तों चन्हुदड़ो जो है ये भी आपका सिंधु से संबंधित है। तो ये आपका दो और तीन जो है किसमें है आपका, दो और तीन आपका हो जाएगा करेक्ट। ठीक है दोस्तों, तो सिंध से कौन संबंधित है, तो ये आपका दो और तीन जो है करेक्ट है। तो पैंतीस का आपका जो है बी ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इतनी बात आपको याद रख लेनी है। और चलिए दोस्तों देख लेते हैं question number thirty. Question number thirty six है आपका, मोहनजोदड़ो निम्नलिखित में से कहाँ पर स्थित है? मोहनजोदड़ो की बात हो रही है, ये कहाँ पर स्थित है? भारत के गुजरात राज्य में, भारत के पंजाब राज्य में, पाकिस्तान के सिंध प्रांत में या फिर अफगानिस्तान में? आपको बताना है थर्टी सिक्स का आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो जो मोहनजोदड़ो है दोस्तों, ये इस समय जो है पाकिस्तान के सिंध प्रांत में हो जाता है। ठीक है, और ये एम पी पी एस सी में क्वेश्चन जो है आपसे पूछा गया है। ठीक है, इसी तरह के क्वेश्चन जो हैं सेम पैटर्न के क्वेश्चन, सेम सेम लैंग्वेज के क्वेश्चन आपसे जो है पूछे जाएंगे। ठीक है, क्वेश्चन बिल्कुल भी हार्ड नहीं है, लेकिन आपको केवल तरीका आना चाहिए क्वेश्चन को लगाने का, लैंग्वेज समझने का आपको तरीका आना चाहिए। ठीक है, इसलिए आपसे कहा जाता है कि आप जितना भी चाहें चाहें प्रैक्टिस आपको ज़्यादा से ज़्यादा करनी है। तो चलिए दोस्तों, थर्टी सिक्स का आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका सी। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देख लेते हैं। चन्हुदड़ो के उत्खनन का निर्देशन किया था जे एच मैके ने, सर जॉन मार्शल ने, आई ए एम व्हीलर ने या सर आर एल स्टीन ने। क्वेश्चन कहाँ पूछा गया है ये आप देख सकते हैं। ठीक है, किस तरह के क्वेश्चन बनते हैं इस चीज़ से आपको इस वीडियो को देखने के बाद, इस वीडियो को देखने के बाद आपको ये पता चल जाएगा दोस्तों किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, और आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, आपको सारे क्वेश्चन इसी पैटर्न पे मिलेंगे, इसी तरह के मिलेंगे। ठीक है, तो थर्टी सेवन का आपको जो करेक्ट आंसर बताना है, चन्हुदड़ो के उत्खनन का जो निर्देशन किया था ये किया था आपका जे एच मैके ने। ठीक है, तो सैंतीस का जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा ए, जे एच मैके ने। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट देख लेते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थान अब पाकिस्तान में है? ठीक है दोस्तों, पहले दोस्तों जब अखंड भारत की बात करते हैं तो अखंड भारत जो था, तो ये जो पाकिस्तान का इतना हिस्सा है दोस्तों, ये आपका भारत में ही मिला हुआ था। तो कालीबंगा, ये आपका कालीबंगा आपका राजस्थान में है, लोथल आपका गुजरात में है, और हड़प्पा जो है आलमगीरपुर आपका, ये आपका मेरठ में हो जाएगा, और जो हड़प्पा है दोस्तों ये आपका पाकिस्तान में हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये चीज़ आपको याद रखनी है। तो अड़तीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका बी। जो हड़प्पा है दोस्तों ये आपका पाकिस्तान में स्थित है। ठीक है, और पहले जो था जब अखंड भारत की बात करते हैं, जिस समय हमारा अखंड भारत था उस समय जो है ये हिस्सा जो है सब भारत में ही आता था। ठीक है दोस्तों, पाकिस्तान के अलग होने के बाद अब ये हिस्सा जो है पाकिस्तान में चला गया है।
तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देख लेते हैं और क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है हमारा थर्टी नाइन। तो थर्टी नाइन हमारा क्या कहता है, रंगपुर जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी, पंजाब में थी, पूरी उत्तर प्रदेश में थी, सौराष्ट्र में थी या आपकी राजस्थान में थी। तो आर एस में ये जो है क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो थर्टी नाइन का आपको करेक्ट आंसर बताना है। जो रंगपुर की बात करते हैं दोस्तों, तो रंगपुर जो है ये आपका गुजरात में हो जाएगा और गुजरात के भी जो है सौराष्ट्र में हो जाएगा। जो सौराष्ट्र है दोस्तों ये आपका गुजरात के अंदर पड़ता है। और क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका सी। जो सौराष्ट्र है दोस्तों ये रंगपुर, रंगपुर जो है गुजरात के सौराष्ट्र क्षेत्र में स्थित है और यहाँ से जो है प्राक हड़प्पा के और उत्तर हड़प्पा कालीन सभ्यता के जो साक्ष्य हैं वो यहाँ से मिले हैं। ठीक है दोस्तों, और रंगपुर से चावल के साक्ष्य भी जो है आपको देखने को मिल जाते हैं। जो रंगपुर है दोस्तों वहाँ से आपके चावल के साक्ष्य भी मिले हैं। दधेरी एक परवर्ती हड़प्पी पुरास्थल है, जम्मू में है, पंजाब में है, हरियाणा में या आपका उत्तर प्रदेश में। क्वेश्चन कहाँ पूछा गया है ये आप देख सकते हैं। क्वेश्चन की लैंग्वेज क्या है ये भी आप देख सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर चालीस है, इसका आपको आंसर जो है, अगर आप आंसर जानते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में आंसर कर सकते हैं और अपनी तैयारी को दोस्तों परख सकते हैं। चालीस का जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा जो दधेरी है दोस्तों ये आपका पंजाब में स्थित है। ठीक है दोस्तों, इतनी बात आपको याद रख लेनी है। और क्वेश्चन नंबर इकतालीस देख लेते हैं। सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? तो भारत की बात करते हैं दोस्तों, हड़प्पा जो है ये आपका पाकिस्तान में स्थित है, लोथल आपका गुजरात में स्थित है, तो ये आपका भारत में हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, और मोहनजोदड़ो ये भी आपका पाकिस्तान में स्थित है। और क्वेश्चन नंबर इकतालीस का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, सिंधु सभ्यता का जो लोथल है ये आपका भारत में स्थित है। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन कहाँ पूछा है ये आप देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, क्वेश्चन ज़्यादा होने के कारण सिंधु घाटी सभ्यता को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया है। एक वीडियो आप देख रहे हैं और एक वीडियो आपको कल मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, और फोर्टी फाइव क्वेश्चन इसमें मिल जाएंगे आपको और लगभग इतने ही क्वेश्चन जो हैं आपको दूसरी वीडियो में मिल जाएंगे। और इस चीज़ का आप ध्यान रखना दोस्तों, इन दोनों वीडियो से या इस वीडियो से जो है बाहर बिल्कुल भी क्वेश्चन सिंधु सभ्यता से जाने वाला नहीं है। आप कितना ही पढ़ लीजिए, कहीं से भी पढ़ लीजिए, क्वेश्चन जो है इससे बाहर कभी नहीं जाएगा। और ये आपके लगभग लगभग नाइन्टी क्वेश्चन के आसपास है। इन नाइन्टी क्वेश्चन में जो है आपको इतना पता चल जाएगा कि इससे बाहर क्वेश्चन कभी नहीं जाता है। ठीक है दोस्तों, लैंग्वेज चेंज हो सकती है, तो आंसर आपका वही रहेगा, चीज़ वही पूछी जाएगी, केवल घुमा फिरा के पूछी जाएगी आपसे। तो एक वीडियो आप देख रहे हैं और एक वीडियो इसका जो है आपको कल मिल जाएगा। जो इस वीडियो का दूसरा पार्ट है ये आपको कल देखने को मिल जाएगा।
तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं हमारा आज का क्वेश्चन नंबर 42। वह हड़प्पाई नगर जिसका प्रतिनिधित्व लोथल का पूरा स्थल करता है किस नदी पर स्थित है, यह आपको बताना है। नर्मदा नदी पर, माही नदी पर, भोगवा या भीमा। अच्छा, माही नदी के बारे में दोस्तों जानते हैं आप, जो माही नदी है ये आपकी जो है कर्क रेखा को दो बार काटती है। ये चीज़ आपको मैंने एक्स्ट्रा फैक्ट बता दिया है, ठीक है। और माही नदी जो है ये मध्य प्रदेश से उद्गमित होती है और ये आपकी कहाँ जाती है, राजस्थान से होकर जो है खंबात की खाड़ी में, गुजरात होते हुए खंबात की खाड़ी में गिर जाती है। ठीक है दोस्तों, ये मैंने एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन आपको बता दिया है। तो आपको जो है क्वेश्चन नंबर बयालीस का करेक्ट आंसर बताना है। तो क्वेश्चन नंबर बयालीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका भोगवा। जो हड़प्पाई नगर है दोस्तों जिसका प्रतिनिधित्व लोथल का पुरातत्व स्थल करता है, ये जो है आपका भोगवा नदी पर हो जाएगा। ठीक है, लोथल जो है आपसे अलग से क्वेश्चन पूछा जाएगा कि लोथल किस नदी पर है, तो लोथल आपका ये भोगवा नदी पर स्थित हो जाएगा। ठीक है, वनडे एग्जाम में इसी तरह के क्वेश्चन आते हैं, आपसे ऐसा ही क्वेश्चन पूछा जाएगा। भोगवा जो है, आ, भोगवा नदी के किनारे कौन सा स्थल जो है स्थित है, तो ये आपका लोथल स्थित हो जाएगा। बयालीस का जो है सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इतनी बात आपको याद रख लेनी है। और क्वेश्चन नंबर 43 देख लेते हैं। क्वेश्चन आपको दोस्तों सारे सिलेक्टेड मिलेंगे और एक भी क्वेश्चन आपको ऐसा नहीं मिलेगा जो एग्जाम में नहीं आया हुआ है या आ नहीं सकता है। और क्वेश्चन नंबर जो है 43 देख लेते हैं। हड़प्पा सभ्यता का स्थल लोथल है और ये कहाँ स्थित है, गुजरात में, पंजाब में, राजस्थान में या आपका सिंध में। क्वेश्चन आपसे दो बार ये पूछा जा चुका है। और क्वेश्चन नंबर 43 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो हड़प्पा सभ्यता का जो लोथल स्थल है, ये आपसे पूछा गया लोथल स्थल। लोथल जो है ये आपका जो है गुजरात में है। इतनी बड़ी वीडियो देखने के बाद ये तो दोस्तों आपको पता चल गया होगा कि जो है गुजरात में जो है लोथल स्थित है। ठीक है दोस्तों, इतनी बात आपको याद रखनी है। और क्वेश्चन नंबर जो 44 देख लेते हैं, तो 44 क्या हो जाएगा, सिंधु घाटी सभ्यता का जो पत्तन नगर था ये आपका हड़प्पा था, कालीबंगा था, लोथल था या आपका मोहनजोदड़ो था। जो सिंधु घाटी सभ्यता का जो पत्तन नगर था दोस्तों, पत्तन नगर बोलते हैं दोस्तों जहाँ पर जो है आ, समुद्र से इधर समुद्र है आपका और इधर जो है आपका जहाँ जो सामान उतारा जाता है, जो बंदरगाह बोला जाता है इसको, तो ये आपका हो जाएगा बंदरगाह। पत्तन नगर का मतलब होता है ये बंदरगाह। ठीक है दोस्तों, तो बंदरगाह जो है या पत्तन नगर जो है कहाँ स्थित है, तो ये हो जाएगा आपका गुजरात के लोथल में। तो 44 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका सी। सिंधु घाटी सभ्यता का पत्तन नगर कहाँ स्थित था, क्वेश्चन दोस्तों इसी से बन सकता है। लोथल जो है क्यों फेमस है, तो ये अपने पत्तन नगर के या अपने बंदरगाह के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है दोस्तों, इस तरह से जो है क्वेश्चन एग्जामिनर बना सकता है।
तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन और ये हो जाएगा हमारा 45। सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? तो सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता आपको बतानी है। तो पक्की ईंट से बनी इमारत है, प्रथम असली मेहराब है, पूजा का स्थल है, कला और वास्तुकला है और उपरोक्त में से कोई नहीं। जो पांचवा क्वेश्चन है ये आपको कंफ्यूज करने के लिए बीपीएससी जो है ये आपका देता है। तो 45 का जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका ई हो जाएगा दोस्तों, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो जो सिंधु घाटी की सभ्यता है, पक्की ईंटों से बने मकान थे, ये आपका करेक्ट हो जाएगा। प्रथम असली मेहराब थी, ये भी आपका, पूजा स्थल भी वहाँ से देखने को मिला है और कला और वास्तुकला की जो है, कला और वास्तुकला भी वहाँ से देखने को मिलती है। ठीक है दोस्तों, इसके साक्ष्य भी वहाँ से, इन सभी चीज़ों के, इन सभी चीज़ों के जो हैं साक्ष्य जो हैं आपको सिंधु घाटी सभ्यता से देखने को मिलते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए। अगर आप कम समय में बेहतर तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, हमारे Telegram चैनल से जुड़ने के लिए आपको लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और अगर आप किसी तरह का सुझाव देना चाहते हैं तो वो भी आप जो है हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।